गाइस यार आज की हमारी इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं Shiba Inu coin के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को डिटेल में बताने वाला हूं कि क्या Shiba Inu का coins 2025 में एक रुपए तक जा सकता है। सबसे पहले आप लोग ये समझो कि अभी जो Shiba Inu का जो करंट प्राइस चल रहा है, आज के दिन में अगर आप लोग Shiba Inu में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो और अगर 2025 में Shiba Inu का coins हजार रुपए सॉरी एक रुपए तक चले जाता है तो आपका वही एक एक हजार रुपए साढ़े तीन लाख रुपए बन सकता है। इतनी ज्यादा पोटेंशियल है Shiba Inu में। अभी एक हजार रुपए इन्वेस्ट करने पर अगर 2025 में एक रुपए तक चले जाता है तो आपको साढ़े तीन लाख रुपए बन सकते हैं आपके एक हजार रुपए। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताऊंगा कि क्या Shiba Inu का जो कॉइन है वो एक रुपए तक जा सकता है या फिर 2025 में चले जाएगा या फिर कब तक जा सकता है और क्या एक्चुअल में जा भी सकता है या फिर नहीं जा सकता है। एकदम डिटेल में बताने वाला हूँ। वॉल्यूम्स के बेसिस पे इसका कंप्लीट चार्ट एनालिसिस करेंगे, इसकी होल्डिंग्स देखेंगे एंड किस हिसाब से परफॉर्म करता है, किस हिसाब से इसकी जो मूवमेंट आती है इसमें, इन सारी चीजों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखना एंड बिना स्किप के देखना, तभी जाके आपको सारी चीजें समझ में आएगी, ठीक है। साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हमारे टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन करना है, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर भी मैं आप सभी के साथ में जो हमारे crypto करेंसी से crypto coins है वो आप सभी के साथ में शेयर करते रहता हूं, जिनको कि चार्ट के हिसाब से मैं करता हूं, ठीक है। एंड अगर आपने अभी तक आपको समझ में नहीं आ रहा कि crypto में आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो, कोई अच्छा अकाउंट, कोई अच्छी एप्लीकेशन crypto में इन्वेस्ट करने के लिए, तो बेस्ट एप्लीकेशन crypto में इन्वेस्ट करने के लिए, trading करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सबसे ऊपर में दिया है, उस पर क्लिक करके आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो एंड उस एप्लीकेशन के थ्रू आप लोग crypto में ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो अब चलते हैं डायरेक्ट एंड आपको बताता हूं स्क्रीन पर कि क्या Shiba Inu का कॉइन 2025 में एक रुपए तक जा सकता है या फिर नहीं जा सकता। तो आप सभी का ज्यादा टाइम वेस्ट के बिना इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, तो गाइस अभी आप देख सकते हो, ठीक है, मैंने Shiba Inu जो coins है, हमारी जो एप्लीकेशन है कॉइन मार्केट कैप एक वेबसाइट है जिसपे मैंने खोल के रखा है। अभी यहाँ पर हम कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, साथ ही इसका trading व्यू के ऊपर जाकर लाइव चार्ट भी समझाएंगे कि कैसे Shiba Inu जो परफॉर्म करेगा, कैसे आगे इसका चार्ट क्या कहता है, क्या एक रुपए तक ये जा सकता है या नहीं जा सकता। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Shiba Inu की, तो अभी जो इसकी प्राइस चल रही है डॉलर्स में यहाँ पर है zero point zero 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 three two six two चल रही है, ठीक है। एंड आज के दिन में ये सात परसेंट तक भागा है Shiba Inu गाइस, ठीक है। अभी अगर हम लोग देखेंगे पिछले सात दिन में जो Shiba Inu का कॉइन है गाइस, Shiba Inu, इसने पांच परसेंट के रिटर्न दिए। पिछले सिर्फ एक महीने के अंदर Shiba Inu सत्तर परसेंट भागा है और पिछले एक साल के अंदर अगर आप लोग देखो तो ऑलमोस्ट दो सौ तीस परसेंट के अराउंड Shiba Inu भागा है। अगर ऑल टाइम हाई की बात करते हैं, ठीक है, अभी तक ऑल टाइम इसने ऑलमोस्ट चौबीस लाख तिरतालीस हजार आठ सौ उनसत्तर उनसाठ प्रतिशत का रिटर्न दिया है। यानी कि आपको मैं सीधी सी बात बताता हूं, अगर आपने जब ये कॉइन लॉन्च हुआ था तब अगर इसमें आपने एक रुपए इन्वेस्ट किया होता तो आपका एक रुपया चौबीस हजार रुपए हो गए होते आज के दिन में। अगर आपने उसमें उस टाइम पे सौ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए होते तो आपके ढाई लाख दो लाख चालीस हजार रुपए हो गए होते। अगर आपने गलती से इसमें एक लाख सॉरी एक हजार रुपए इन्वेस्ट कर दिए होते जब कॉइन लॉन्च हुआ था तब दो हजार इक्कीस में, ठीक है, दो हजार इक्कीस में कॉइन आया था, तब अगर मान लो अपने shiba inu में एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिए होते 2021 में, तो आज वो आपके दो करोड़ चालीस लाख रुपए हो गए होते। इतना ज्यादा पोटेंशियल है crypto में एंड shiba inu में गाइस, ठीक है। तो अभी कैसे परफॉर्म कर रहा है एंड बीच बीच में तो इसकी प्राइस और ज्यादा काफी ज्यादा बढ़ गई थी, लेकिन बाद में ये जो थोड़ा मतलब कि बहुत ज्यादा वोलेटाइल कॉइन है, इसको काफी ज्यादा ऑपरेटर्स काफी ज्यादा वेल चलाते हैं, इसलिए वापस नीचे आ चुका है। अभी अगर आप लोग देखोगे ना shiba inu को, तो इसने अपना ऑल टाइम हाई कुछ इस वाले लेवल पे लगाया था, जो कि अपना 2021 के अंदर ही लगाया था एंड 2021 के अंदर इसने ऑल टाइम हाई काफी ऊपर लगाया था। तब इसकी जो वैल्यूएशन थी, तब इसका मार्केट कैप बत्तीस बिलियन डॉलर चला गया था। अभी अगर आप लोग देखोगे इसका मार्केट कैप तो अभी सिर्फ उन्नीस बिलियन डॉलर का है, जो कि पिछले एक साल के अंदर, एक से दो साल के अंदर काफी ज्यादा बढ़ा है, ठीक है। बीच बीच में इसका जो मार्केट कैप था वो काफी नीचे आ गया था, ठीक है, बहुत ही नीचे आ गया था। अगर आप लोग देखोगे उस टाइम पे इसका मार्केट कैप एंड प्राइस काफी ज्यादा नीचे आ गया, 2024 के स्टार्टिंग की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन अभी जो ना इसका मार्केट कैप काफी ऊपर आ चुका है। वॉल्यूम्स में हमें पिछले 24 घंटे के अंदर 88% की ग्रोथ देखने को मिली है, मार्केट कैप में 6% की ग्रोथ देखने को मिली है। साथ ही मेन जो इसमें काम करता है वो करता है सप्लाई। अभी अगर आप लोग देखोगे ना shiba inu की जो सप्लाई है वो पांच सौ उन्नबे पॉइंट फाइव वन ट्रिलियन की है, ठीक है। इतनी सप्लाई अभी जो है shiba inu की हो रही है, जो कि सफिशिएंट है, ठीक है। जैसे बोलते हैं जब भी किसी चीज की डिमांड होती है तो सप्लाई कम होने पर उसकी और ज्यादा मतलब की डिमांड बढ़ती है, लेकिन इसकी जो स-, जो सप्लाई है, ठीक है, जितनी डिमांड उतनी सप्लाई हो पा रही है, इसलिए कॉइन में हमें उतनी भी बड़ी रैली देखने को नहीं मिल रही। लेकिन हाँ, फिर भी पिछले सिर्फ एक महीने के अंदर ये सत्तर परसेंट की इसमें रैली दिखाई, जो कि काफी बड़ी बात है, ठीक है। अभी अगर आप लोग देखोगे वॉल्यूम्स बहुत ही अच्छे हैं इसके, इसका जो सप्लाई वो एकदम डिसेंट है, मार्केट कैप भी इसका थोड़ा ऊपर आ चुका है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप लोग देखो तो डिसेंट है मार्केट कैप भी। वॉल्यूम्स में हमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, वॉल्यूम्स एंड मार्केट कैप में हमें ऑलमोस्ट चौदह परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में। ज्यादा का टाइम नहीं बता रहा, सिर्फ चौबीस घंटे के अंदर हमें इतनी ग्रोथ देखने को मिली है। एंड जब भी किसी कॉइन में वॉल्यूम्स की ग्रोथ हो रही है उसका मार्केट कैप बढ़ रहा है। मार्केट कैप कब बढ़ता है? जब उसका प्राइस भागता है, ठीक है। तो जब भी प्राइस भागता है तो मार्केट कैप बढ़ेगा, उसके वॉल्यूम्स में बढ़े, अगर वॉल्यूम्स में ग्रोथ आ रही है ना तो उसके उसका मार्केट कैप भी बढ़ेगा, प्राइस भी भागेगा एंड उससे उसकी डिमांड भी ज्यादा बढ़ेगी, ठीक है। वॉल्यूम कब बढ़ता है? जब ज्यादा से ज्यादा लोग उसको खरीदने आते हैं, बाई सेल करने आते हैं, तब उसका वॉल्यूम बढ़ता है। और वॉल्यूम बढ़ने की वजह से ही जो कोई सी, किसी भी स्टॉक का पकड़ लो या फिर कॉइन का समझ लो, उसका प्राइस भागता है, बढ़ता है। तो यही बेसिक सी चीज है। अभी अगर हम इसको मार्केट के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है, मार्केट पे अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसके कंपेयर में अभी जो ना shiba inu जो ना अलग-अलग एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्टेड है। काफी सारे एक्सचेंजेस बाइनेंस के ऊपर है, बाईबिट के ऊपर है, कॉइन एक्सचेंज के ऊपर है, शिबा जो स्वीप है इसका खुद का एक्सचेंज उसके ऊपर भी है, अपबीट के ऊपर है, सभी के ऊपर है, ठीक है। मैं अभी फिलहाल इसको जो बीट स्पेस एंड बाइनेंस के ऊपर ही मतलब कि इसको ज्यादातर मतलब कि देखता हूं मैं, ठीक है। इसके जब हम नीचे आएंगे ठीक है, यहाँ पर राइट हैंड साइड पे यहाँ पर सप्लाई से नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा एक इसकी वैल्यू। जैसे कि अभी अगर हम मान लो कि सबसे पहले हमारा टारगेट क्या है कि क्या shiba inu का coins एक रुपए तक जा सकता है, तो सबसे पहले हम ये जानना पड़ेगा कि अभी इसकी रुपीस में वैल्यू कितनी है। ये तो मैंने डॉलर की आपको बताया, रुपीस में इसकी वैल्यू करनी है। तो जिसका प्राइस है ना zero point zero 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 three three, इसको मैंने यहाँ पर जब रुपीस में कन्वर्ट करा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो रुपीस में जब कन्वर्ट करा तो इसका जो निकल के आ रहा है वो zero point zero zero two eight पैसा निकल के आ रहा है। मतलब इतने पैसे का एक कॉइन है। यानी कि मान लो अगर आप लोग एक हजार रुपया अभी इसमें इन्वेस्ट करते हो, ठीक है, अगर आप लोग इसमें एक हजार रुपया अभी इन्वेस्ट करो तो आपके पास तीन लाख साठ हजार कॉइन आप ले सकते हो shiba inu के सिर्फ एक हजार रुपये इन्वेस्ट करके अभी के टाइम पे, ठीक है। एक हजार रुपये अगर आप लोग shiba inu में, मैं रिपीट कर रहा हूँ, एक हजार रुपये अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हो shiba inu में तो आप लोग इस पे तीन लाख साठ हजार इसके coins ले सकते हो, क्योंकि अब इसका जो प्राइस है रुपीस में zero point zero zero two eight पैसा है, ठीक है। एंड अगर मान लो यहां से इसका प्राइस एक रुपए तक जाता है, आपके पास कितना कॉइन है, तीन लाख साठ हजार कॉइन है। एक कॉइन की वैल्यू अगर एक रुपए हो जाएगी तो आपके पास डायरेक्ट तीन लाख साठ हजार रुपए हो जाएंगे। ये कैलकुलेशन आप खुद भी कर सकते हो, सीधी सी बात है। एक हजार रुपए में zero point zero zero two eight जो पैसा है इसको डिवाइड कर देना, उसके बाद एक वैल्यू आ जाएगी तीन लाख साठ हजार, वो आपके coins रहेंगे, ठीक है। उन coins को अगर आप लोग एक से मल्टीप्लाई करो तो सीधी सी बात है वही जो अमाउंट निकल के आता है वो निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने कैलकुलेशन किया है, ठीक है। अभी तो आगे समझ में, अब जब नीचे जब आओगे तो इसमें वॉल्यूम्स वगैरह हो गया, टाइम इसका ऑल टाइम हाई इसका कितने लगाया था, ऑल टाइम लो इसका कितना रहा है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी के नीचे जब आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो shiba inu टोकन्स अनलॉक। मतलब क्या होता है, जब भी crypto में होता है क्या है कि जब भी किसी कॉइन की जो डिमांड बढ़ती है, जब भी कोई कॉइन लिस्टेड होता है, जैसे स्टॉक्स में होता है कि कोई स्टॉक आता है तो कंपनी पूरे शेयर्स तो देती नहीं, कुछ प्रमोटर्स के पास रहते हैं, कुछ फॉरेन इंस्टीट्यूट के पास रहते हैं, उसके बाद कुछ रिटेलर्स के पास रहते हैं। तो अभी जो ना कंपनी जो ना जो अनलॉक coins है, जिनको कि बड़े बड़े जो होल्डर्स लॉक करके बैठे हैं, उनको भी रिलीज करने का प्लान कर रही है, ठीक है, उनको भी थोड़ा थोड़ा करके रिलीज कर रही है। जब यहाँ पर हम नीचे आएंगे तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट करती है किसी भी कॉइन को एनालिसिस करने के लिए उसकी होल्डिंग्स, मतलब shiba inu को सबसे ज्यादा होल्ड कौन कर रहा है। देखो अगर मैं आपको इसका चार्ट दिखाता हूँ, सबसे पहले हम थोड़ा चलते हैं trading व्यू के ऊपर। trading व्यू पर आपको इसका मैं थोड़ा चार्ट दिखाता हूँ। हम पुराने चार्ट को थोड़ा देखते हैं, आगे की चार्ट को हम छोड़ देते हैं। अगर आप लोग देखोगे shiba inu को कुछ इस वाले लेवल पे 2024 से पहले, अच्छा जब इसमें एक अच्छी खासी रैली आई थी तब की मैं देख रहा हूँ, हाँ 2024 में, आ, 2024 जनवरी की बता रहा है ये, 2022। इस पे अगर हम देखते हैं इसका ऑल टाइम हाई का चार्ट एक बार, मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि एक्चुअल में coins भागते कैसे हैं, परफॉर्म कैसे करते हैं गाइस, ठीक है, ताकि क्योंकि यहां से आपको बहुत ज्यादा बेटर वे में समझ में आएगा। मैं जो बताने की कोशिश कर रहा हूं ना आपको, वो बहुत ही ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर 2021 बता रहा है, I think trading view पर इसका जो एग्जैक्ट डाटा नहीं है मेरे हिसाब से, एक बार हम थोड़ा चेक कर लेते हैं, ठीक है, कि कहाँ पर इसका जो मतलब कि एग्जैक्ट डाटा हो सकता है। एक बार फिर से हम देख लेते हैं। Shiba Inu, Shiba Inu USDT हम देखते हैं।
ओके, हाँ ओके, ये ये वाला डाटा सही है इसका, ठीक है। अभी अगर आप लोग देखोगे इसका चार्ट को, ठीक है, इसके चार्ट को देखोगे तो कुछ 2021 के अराउंड का ये चार्ट इसका, जब ये कॉइन आया था, जब ये यूएसडीटी के ऊपर एमईएक्ससी के ऊपर जब लिस्टेड हुआ था उसका चार्ट यहाँ पर बता रहा था, ठीक है। जब इसकी जो प्राइस है ना बहुत नीचे थी, ठीक है, जब आने के बाद, लेकिन वहां से अगर आप लोग देखोगे तो इसने ना बहुत ही कम समय के अंदर कुछ इस वाले लेवल से इसकी प्राइस भागना शुरू की थी, शुरू हुई थी और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इस वाले लेवल तक गई थी तेरह सौ परसेंट। अभी कितने दिन के अंदर गई थी आपको वो बताता हूं मैं, ठीक है। इस वाले लेवल से इसने भागना शुरू किया था shiba inu ने और इस वाले लेवल तक गई थी अट्ठाईस दिन, पूरा एक महीना भी नहीं लगा इसको तेरह सौ परसेंट भागने के लिए। और ये कैसे हुआ? ये हुआ वेल्स की वजह से। वेल्स क्या होता है, जो बड़े इन्वेस्टर्स है, जो बड़े बड़े ऑपरेटर्स है ना, वो इस कॉइन को ऑपरेट करते हैं, वो इस कॉइन में वोलेटिलिटी लाते हैं। अगर मान लो उन्हें भर भर के क्वांटिटी बाई करना शुरू कर दी तो ये कॉइन एकदम भागने लगेगा। एक चीज आपको और बताता हूँ, देखो उसके बाद ना इस कॉइन एकदम गिरने लगा, ठीक है। उसके बाद इस कॉइन में एक अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिली, यहाँ से देख सकते हो एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। क्यों? क्योंकि जो वेल्स ने पहले यहां पर खरीदा था इस वाले लेवल पे, इससे पहले वाले लेवल पे, इस वाले लेवल पे जो वेल्स ने एकदम बाइंग करना शुरू करी थी वो टॉप पे जाके सेल करना शुरू हो गए। पहले उन्होंने बाई करी, उसके चक्कर में रिटेलर्स ने भी इसको कॉइन भाग रहा था, बाई करा, उसके बाद में जैसे वो टॉप पे गए वहां से उन्होंने वापस में सेलिंग स्टार्ट कर दी, ठीक है। सिर्फ सिंगल दिन के अंदर एक, अगर हम एक दिन का देखें तो साठ साठ परसेंट, सौ सौ परसेंट ऐसा भागा हुआ है shiba inu, ठीक है। तो जैसे टॉप पे जाके जो वेल्स ने वापस सेलिंग करना शुरू करी तो coins वापस से नीचे आ गया। तो मैं ये बता रहा हूँ कि जब भी कोई coins, जो छोटा coins रहता है वो भागने का रीजन वेल्स होते हैं। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर हम इसमें नीचे जाएंगे इसके होल्डिंग्स में, shiba inu की होल्डिंग्स में जब जाएंगे गाइस, ठीक है, तो shiba inu होल्डिंग में अगर हम जाएंगे थोड़ा नीचे आते हैं तो यहाँ पर इसमें ऑलमोस्ट 59%, मतलब ऑलमोस्ट साठ परसेंट, उनसाठ परसेंट इसमें वेल्स की होल्डिंग है, वेल्स को होल्ड करते हैं। बाकी की जो चालीस परसेंट, इकतालीस परसेंट इसको अदर लोग होल्ड करते हैं। तो अगर इसमें ऑलमोस्ट उनसाठ परसेंट की वेल्स की होल्डिंग है तो बड़े आराम से हम बोल सकते हैं कि वेल्स इसको और कहीं भी ले जा सकते हैं। सिर्फ एक रुपए नहीं, इसको दस रुपए भी ले जा सकते हैं, सौ रुपए भी ले जा सकते हैं, हजार रुपए भी ले जा सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम लग सकता है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। crypto का कोई ऐसा डिसाइड नहीं रहता कि कब कहां पर जाएगा। लेकिन अगर हम इसको देखें तो अभी के हिसाब से इसमें वेल, वेल्स की एक अच्छी खासी होल्डिंग है, एक अच्छी खासी प्रोमो होल्डिंग अभी इसमें वेल्स की है, तो बड़े आराम से इस कॉइन को वापस एक रुपए तक ले जा सकते हैं। लेकिन इसके लिए कोई टाइम हम डिसाइड नहीं कर सकते कि 2025 में ही चले जाएगा, हो सकता है 2026 आ जाए, 27 आ जाए, 28 आ जाए। लेकिन अगर आप लोग इसमें थोड़ी सी मिनिमम भी इन्वेस्टमेंट करते हो, अगर आप लोग एक हजार रुपये भी इन्वेस्ट करते हो, एक रुपये चलने भी जाती है, अगर दो तीन साल बाद भी जाती है, तो एक हजार रुपये का साढ़े तीन लाख रुपए बनना कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। ऐसा भी हो सकता है कि कभी एक रुपये जाए ना ये, लेकिन आधे रुपये तो जाएगा, पचास पैसे तो जाएगा, तीस पैसे तो जाएगा। अभी वैल्यू किसकी है, zero point zero zero two eight पैसा, बहुत नीचे है, बहुत नीचे है। तो वहां से अगर आप लोग इसमें मिनिमम हजार रुपए, दो हजार, दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हो तो फ्यूचर में आपको एक अच्छी वेल्थ बना के दे सकता है। मैंने खुद ने इसमें स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, दस हजार रुपए मेरे खुद के साइड से इन्वेस्ट करके रखा है shiba inu में गाइस, ठीक है। दस हजार रुपये मुझे लगता है कि कॉइन अच्छा है, हाँ, लेकिन ये कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ कि आप भी इसमें होल्ड करो। इसी के साथ में आप लोग जब नीचे जाओगे तो कुछ और इसके बारे में कुछ बेसिक बेसिक सी चीजें, अब हम इतना तो समझ में हम ले, ठीक है, क्या प्राइस है, कैसे जा सकता है, नहीं जा सकता। अब थोड़ा सा हम चार्ट देख लेते हैं, क्योंकि देखो यार चार्ट देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जब तक हम चार्ट नहीं देखेंगे तब तक हमें कुछ समझ में आएगा नहीं इसके बारे में, ठीक है। तो अभी मैं इसका चार्ट मैंने ओपन कर लिया, यहाँ से आप लोग देख सकते हो। चार्ट को भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं अच्छे से, ताकि चार्ट से आपको सारी चीज़ समझ में आएगी, बेटर वे में समझ में आएगा। अगर मान लो आपको एक रुपये ने आपको थोड़ा बहुत भी रिटर्न यहाँ से निकालना है तो बड़े आराम से आप लोग निकाल सकते हो, लेकिन कैसे, उसके लिए आपको मैं चार्ट देखना पड़ेगा। अभी अगर आप लोग देखोगे तो कुछ इस तरीके से इसका चार्ट है, ये इसका वीकली चार्ट है, एंड अभी जो मैंने आपको बताया था वो उसका डेली चार्ट था, ठीक है। एकदम वीकली चार्ट को हम थोड़ा सा पहले एनालिसिस कर लेते हैं। देखो वीकली चार्ट पे ना अभी अगर आप लोग देखोगे तो बिल्कुल ही अपने रेजिस्टेंस के पास खड़ा है, ठीक है। कुछ इस वाले लेवल पे आपको मैं डेली चार्ट पे ले जाकर दिखाऊंगा, डेली चार्ट पे क्लियर वो नजर आएगा। अगर आप लोग देखोगे ना तो इसका जो ना एक ये वाला जो जोन एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, ये जो मैंने लाइन ड्रॉ करी है ना, अब मैं आपको डेली चार्ट पे लेके चलता हूँ। ये देखो बिल्कुल इसके ऊपर रेजिस्टेंस के ऊपर खड़ा है, ये बिल्कुल रेजिस्टेंस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। ये इस वाले लेवल पे इसका एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस था, एक मतलब उतना भी ज़्यादा नहीं बोल सकता, लेकिन हाँ एक रेजिस्टेंस था इसका इस वाले लेवल पे। और इस वाले लेवल पे बिल्कुल अभी जो है ना ये जो कॉइन ये बिल्कुल खड़ा है वहीं पर बिल्कुल ये देख सकते हो रेजिस्टेंस ले रहा है। अगर ये इसको ब्रेक कर जाता है, अगर ये इसको ब्रेक कर जाता है तो मेरा, मैं पर्सनली अगर मेरा, मैं इसमें आपको बताऊं, अगर यहां से इस वाले लेवल से ब्रेक कर जाता है तो बड़े आराम से ये चालीस परसेंट तक की रैली दिखा सकता है। चालीस परसेंट बड़े आराम से भाग सकता है कुछ ही दिनों के अंदर, या फिर हो सकता है एक दिन के अंदर भी भाग जाए। क्योंकि अगर आप लोग देखोगे ना, ये जब भागता है, ये जब कोई नहीं ना भागता है तब साठ परसेंट, चालीस परसेंट, तीस परसेंट ऐसी कैंडल्स ही बनाता है। तो हो सकता है कि यहाँ से ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा कंसोलिडेट करे, थोड़ा बहुत नीचे आ सकता है, लेकिन चालीस परसेंट की रैली मुझे इसमें बड़े आराम से दिख रही है अभी अगले कुछ दिनों के अंदर, ठीक है। क्योंकि अभी crypto में एक अच्छी रैली भी आ रही है तो यहाँ से भी हम मतलब कि फायदा उठा सकते हैं। लेकिन ना जब तक ये ब्रेकआउट नहीं आता है तब तक आपको इसमें ट्रेड नहीं करना है। ब्रेकआउट आने के बाद भी प्रॉपर एक अच्छा स्टॉप लॉस रखना है, देन उसके बाद में ही ट्रेड करना है। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। बाकी मुझे लगता है कि shiba inu एक रुपये जा भी सकता है, नहीं भी जा सकता है। मैं तो उसको होल्ड कर रहा हूँ एंड होल्ड करके रखने वाला हूँ गाइस, ठीक है। तो यही था, I hope कि समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। नेक्स्ट वीडियो अगर आप लोग फ्यूचर में देखना चाहते हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना गाइस, बता रहा हूँ फिर से, टेलीग्राम को मस्ट ज्वाइन करना ही करना है। इसी के साथ टेलीग्राम पे मैं आपको डेली बेसिस पे शेयर करते रहता हूँ। अगर आपने अभी तक crypto में इन्वेस्ट करने के लिए कोई डीमेट अकाउंट क्रिएट नहीं किया, कोई अकाउंट क्रिएट नहीं किया, अच्छी एप्लीकेशन आप ढूंढ रहे हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर में लिंक मिल जाएगा, उस एप्लीकेशन पे आप लोग डीमेट अकाउंट बना सकते हो, अकाउंट बना सकते हो crypto में इन्वेस्ट करने के लिए। मैं खुद उसी का यूज करता हूँ, उसी से ट्रेड करता हूँ, सीधी सी बात है, ठीक है।